अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 23, जिसका नाम है Aarif ki maut par। ये एक marsiyah है और marsiyah किस पर है? आरिफ़ की मौत पर। अब बात आती है कि marsiyah किसे कहते हैं। तो देखिए, marsiyah जो लफ्ज़ है ना, ये अरबी लफ्ज़ रिसाए से लिया गया है, यानी कि रिसा से बना है marsiyah. और इसका मतलब होता है, रिसा का मतलब होता है रोना और मातम करना, यानी कि marsiyah उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी की मौत पर रंज व गम में, ठीक है, उसके यादों को ताज़ा कर कर, उसकी यादों में अपने गम का इजहार कर कर नज़्म के तौर पर कुछ लिखा जाए, उसको बोला जाता है marsiyah। यानी कि किसी कोई इंसान, उसका इंतकाल हो गया, वो मर गया, उसकी रंज व गम में, उसके गम में अगर कुछ नज़्म के तौर पर लिख दिया जाए उसकी यादों को, ठीक है, अपने गम का इजहार कर दिया जाए नज़्म के तौर पर, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाएगा? उसको बोला जाएगा marsiyah। लेकिन उर्दू शायरी के हिसाब से marsiyah उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला की शहादत के रंज व गम में नज़्म के तौर पर कुछ लिखा जाए। यानी कि उर्दू शायरी के हिसाब से marsiyah किसको कहते हैं? जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला, यानी कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं उनके मौत पर रंज व गम में कुछ लिखा जाए, उनकी यादों को, ठीक है, उनके गम में अगर कुछ लिखा जाए नज़्म के तौर पर, उसको क्या बोलते हैं? उर्दू शायरी के हिसाब से उसको बोलते हैं marsiyah। और किसी भी शख्स की मौत पर अगर लिखा जाए तो उसको बोला जाता है शख्सी marsiyah। कोई भी इंसान का इंतकाल हो गया, उसके मौत पर रंज व गम में, गम में अगर कुछ लिखा जाए उसकी यादों को, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? शख्सी marsiyah, उर्दू शायरी के हिसाब से। तो marsiyah और शख्सी marsiyah ये उर्दू शायरी के हिसाब से बनता है, यानी कि marsiyah जिसमें हज़रत हुसैन, हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला, और शख्सी marsiyah जिसमें किसी भी शख्स की मौत पर लिखा जाए। लेकिन अगर हम नॉर्मली बात करें तो marsiyah उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी के मौत पर रंज व गम में नज़्म के तौर पर कुछ लिख दिया जाए, उसी लिखे हुए को क्या बोलते हैं? marsiyah कहते हैं। ठीक है, उर्दू शायरी की इस्तिलाह से भले ही marsiyah हज़रत इमाम हुसैन और शुहदाए करबला की शहादत पर लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पर ये जो चैप्टर है ये क्या है? एक marsiyah है। किसके मौत पर? तो आरिफ़ के मौत पर। तो arif Kaun hai भाई? तो आरिफ़ है galib का भांजा, यानी कि galib ने अपने भांजे आरिफ़ के मौत पर ये marsiyah लिखा है। और आरिफ़ जो है ना, अभी नौजवान ही था तभी उसका इंतकाल हो गया। और आरिफ़ का पूरा नाम है जैनुल आबिदीन ख़ां आरिफ़। ठीक है, तो mirja galib ने अपने भांजे आरिफ़ के मौत पर ये marsiyah लिखा है, मतलब उनके गम पर नज़्म के तौर पर कुछ लिखा है, और उसी के उसी को क्या बोल दिए हम लोग? marsiyah कह दिए। ठीक है, यानी कि इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है, राइटर कौन है? mirja galib। ठीक है, और galib ke bare me ऑलरेडी बता चुकी हूँ, मशहूर शायरों में से एक mirja galib। जब मैं आप लोगों को galib का ख़तूत पढ़ा रही थी, जब galib ने सैयद शाह करामत हुसैन हमदानी के नाम वो ख़त लिखा था, उसी में मैं आप लोगों को गालिब के बारे में पूरी डिटेल्स बता दी थी, गालिब के बारे में हर एक एक चीज़ मैं बताई थी। तो गालिब के बारे में आप लोग वहाँ पे जाकर देख सकते हैं। फिर उसी बात को रिपीट करना अच्छा नहीं लगेगा। गालिब के बारे में ऑलरेडी बता चुकी हूँ, उसी बात को दोबारा बताऊँगी और नहीं लगेगा, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। फिर भी मैं आप लोगों को थोड़ा हिंट दे दे रही हूँ गालिब के बारे में। गालिब का पूरा नाम है मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब, ठीक है। गालिब का पैदाइश हुआ था सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में, इनका इंतकाल हुआ अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। और इनके अब्बू का नाम था अब्दुल्लाह बेग, इनकी अम्मी का नाम था इज्जतुन्निसा बेगम और इनके चचा का नाम था नसरुल्लाह बेग। जब गालिब पाँच साल के थे तो उनके वालिद अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया। तो गालिब की जो देख रेख हुई उस किसके सरपरस्ती में हुई, तो चचा नसरुल्लाह बेग के सरपरस्ती में हुई, ठीक है। ये गालिब के बारे में और भी डिटेल्स में बताई हूँ वही वाले वीडियो में, गालिब के ख़त वाले वीडियो में, मकतूब निगारी में बताई हूँ, ठीक है। अब चलिए ज़रा हम इस marsiyah को पढ़ते हैं और देखते हैं गालिब कैसे अपने गम का इजहार किए, अपने भांजे के मौत पर गम का कैसे इजहार किए हैं। अभी इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग मतलब खुशी फील कर कर आए थे, मतलब वो क्या था, मज़ाहिया नज़्म था, मज़ेदार नज़्म था जिसको पढ़कर हंसी आ रही थी इसके पहले वाले वीडियो में। अभी इसमें हम लोग इमोशनल हो जाएंगे, गम में डूबेंगे। पिछले वीडियो में खुशी मनाए थे, इसमें गम मना लेते हैं थोड़ा, क्या दिक्कत है, कभी खुशी कभी गम, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। लिखे हैं, देखिए शुरू में mirja galib किस तरह लिखे हैं अपने aarif ki maut par ये marsiyah। सबसे पहले लिखे हैं वो, लाजिम था कि देखो मेरा रास्ता कोई दिन और, तन्हा गए क्यों अब रहो तन्हा कोई दिन और। बोल रहे हैं कि ज़रूरी था कि तुम मेरा रास्ता देखते, कुछ दिन और देख लेते मेरा रास्ता, लेकिन क्या तुम मुझे मुझे तन्हा छोड़कर चले गए, मतलब तुम मुझे अकेले छोड़कर चले गए, अब रहो तुम अकेले, ठीक है। मिट जाएगा सरगर तेरा पत्थर ना घिसेगा, हूँ दर पे तेरे नासिया फरसा कोई दिन और। मतलब बोल रहे हैं कि सर मेरा मिट जाएगा घिस घिस कर, क्योंकि तेरे दर पर मेरे झुकने की आदत है, ठीक है। आए हो कल और आज ही कहते हो कि जाऊं, माना कि हमेशा नहीं अच्छा कोई दिन और। बोल रहे हैं कि कल ही तुम आए थे और आज ही बोल रहे हो कि मैं जाऊं, माना कि हमेशा अच्छा दिन नहीं होता, अभी मेरा अच्छा दिन नहीं चल रहा है, लेकिन ऐसा थोड़ा ना है कि हमेशा अच्छा ही दिन, मतलब हमेशा ख़राब ही दिन रहेगा, कोई दिन अच्छा नहीं होता है, कुछ दिन इंतज़ार कर लेते तुम, ठीक है। जाते हुए कहते हो क़यामत को मिलेंगे, क्या खूब क़यामत का है गोया कोई दिन और। मतलब बोल रहे हैं कि आरिफ तुम जाते हुए कहते हो कि मैं क़यामत के दिन, हम लोग क़यामत के दिन मिलेंगे, क्या क़यामत इतनी जल्दी आने वाली है, इतना जल्दी क़यामत आ जाएगा कि तुम बोल रहे हो कि हम लोग क़यामत के दिन मिलेंगे, ठीक है।
हाँ, ए फल के पीर जमा था अभी आरिफ, क्या तेरा बिगड़ता जो ना मरता कोई दिन और। देखिए इस लाइन में mirja galib क्या बोल रहे हैं कि ए आत्मा, अभी तो आरिफ जवान था, नौजवान था, क्या बिगड़ता अगर आरिफ नहीं मरता, कुछ दिन और जी लेता तो क्या बिगड़ जाता तेरा, ठीक है। तुम माह शबे चार दिहम थे मेरे घर के, फिर क्यों ना रहा घर का वह नक्शा कोई दिन और। मतलब बोल रहे हैं कि ए आरिफ, तुम मेरे घर के चौदहवीं के चांद की तरह थे, फिर तुम चले गए तो फिर पहले जैसा क्यों नहीं हमारे घर का उसी तरह नक्शा है, क्यों चेंज हो गया है हमारे घर का नक्शा, ठीक है। तुम कौन से थे ऐसे खरे दाद व सितद कि करता मलकुल मौत तकाजा कोई दिन और। मतलब बोल रहे हैं कि ए आरिफ, तुम में क्या ऐसी चीज़ थी, तुम में ऐसी क्या ख़ास बात थी कि मलकुल मौत भी तुमको नहीं छोड़ा, तुमको लेकर चला गया, ठीक है। मुझसे तुम्हें नफ़रत सही, नैयर से लड़ाई, बच्चों का भी देखा ना तमाशा कोई दिन और। मतलब बोल रहे हैं कि मुझसे तुम्हें नफ़रत थी, नैयर से तुम्हारी लड़ाई होती थी, नैयर नाम का कोई लड़का है उससे लड़ाई हुआ करती थी, और तुमने बच्चों का भी तमाशा नहीं देखा, क्या हो जाता तुम कुछ दिन और रुक जाते और कुछ दिन और बच्चों का तमाशा देख लेते, ठीक है। आगे देखिए क्या बोले हैं, गुजरी ना बहरहाल ये मुद्दत खुश व ना खुश, करना था जवा मुर्ग गुजारा कोई दिन और। इस लाइन में बोल रहे हैं mirja galib कि अभी जो मुद्दत गुजर रहा है, चाहे खुशी में गुजरे चाहे दुखी में गुजरे, जैसे भी ये मुद्दत गुजर रहा है, तुम्हारे बिना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, तुम्हारे बिना ये गुजारा कैसे होगा। बोल रहे हैं आगे, नादा हूँ जो कहते हैं कि क्यों जीते हो गालिब, किस्मत में है मरने की तमन्ना कोई दिन और। इस लाइन में बोल रहे हैं mirja galib कि गालिब जो है वो नादान है, जो कह रहा है कि तुम्हें क्यों जीना चाहिए, तुम क्यों जीते हो, तुम्हें तो मर जाना चाहिए। लेकिन गालिब भले ही चाह रहे है, उसकी तमन्ना है मरने की, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर है। गालिब तभी मरेगा जब खुदा चाहेगा, उसकी किस्मत चाहेगी, ठीक है। भले ही वो तमन्ना कर रहा है मरने की, लेकिन मरेगा कोई दिन और, ठीक है। इसी के साथ आप लोगों का ये जो marsiyah है वो कंप्लीट होता है। बहुत ही अच्छे तरीके से गालिब ने अपने भांजे आरिफ के मौत पर ये marsiyah लिखा था, इसका हम लोग खुलासा भी कर दिए और अच्छे तरीके से समझ गए। अब चलिए ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। स्टार्ट होता है मारूजी सवालात से, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है, गालिब का पूरा नाम क्या था? तो गालिब का पूरा नाम था असदुल्लाह खां गालिब, तो ऑप्शन नंबर बी में है, आप लोग लगा दीजिए। दूसरा सवाल है, गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस करते थे? यानी कि जो mirja galib है अपने शेर व शायरी में तखल्लुस क्या रखते थे शुरुआत में, शुरुआत में वो अपने शेर व शायरी में क्या नाम यूज़ करते थे? तो वो है असद, ऑप्शन नंबर डी। फिर उन्होंने अपना तखल्लुस चेंज कर दिया, गालिब लगाना स्टार्ट कर दिया तखल्लुस, और उसी से मशहूर हो गए।
ठीक है। तीसरा सवाल है, गालिब किस सन में पैदा हुए? तो गालिब सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में पैदा हुए थे, तो ऑप्शन नंबर सी जीम लगा दीजिएगा, ठीक है। चार नंबर सवाल है, गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो गालिब के जो आबा अजदाद है वो ईरान से आए थे, ठीक है, उनके बाप दादा ईरान से हिंदुस्तान आए थे, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ? तो गालिब का इंतकाल हुआ था अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, एटीन सिक्सटी नाइन में। ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब बात आती है मुख्तसर तरीन सवालात की, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, गज़ल की हैयत में गालिब की इस नज़्म को आप क्या कहेंगे? मतलब ये जो नज़्म है Aarif ki maut par, ये मौत पर लिखा गया है, गम में, ठीक है, ये नज़्म, तो इस नज़्म को क्या बोला जाएगा? marsiyah कहलाएगा, ठीक है। तो आप लोग क्या लिखेंगे? गज़ल की हैयत में गालिब की इस नज़्म को marsiyah कहेंगे। दूसरा सवाल है, गालिब की परवरिश किसके ज़ेर साया हुई? तो गालिब की जो परवरिश हुई वो उनके वालिद के इंतकाल होने के बाद चाचा नसरुल्लाह बेग के ज़ेर साया में हुई, ठीक है। तीसरा सवाल है, गालिब का पूरा नाम लिखिए। तो गालिब का पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब है। चार नंबर सवाल है, गालिब के वालिद का नाम बताएं। तो मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर तर मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, सिर्फ शायरी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। शायरी किसे कहते हैं ये आप लोगों को बताना है, शायरी का मुख्तसर तारीफ़ करना है, शेर व शायरी का। दूसरा सवाल है, शख्सी marsiyah किसे कहते हैं? तो शख्सी marsiyah आप लोगों को मैं बता चुकी हूँ, या अब आप लोग खुद से लिखेंगे। तीसरा सवाल है, गालिब के बचपन पर पांच जुमले लिखिए। गालिब के बचपन पर पांच सेंटेंस लिखना है। तो सबसे पहले गालिब का पूरा नाम लिख दीजिएगा कि गालिब का पूरा नाम असदुल्लाह खां गालिब है। उनकी पैदाइश सत्रह सौ सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में हुई। उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला बेग, उनकी वालिदा का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम। पाँच साल की उम्र में उनके वालिद अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया, जिससे गालिब की परवरिश उनके चचा नसरुल्लाह बेग के सरपरस्ती में हुई, ठीक है। अपने मन से लंबा चौड़ा खुद कर कर लिख सकते हैं। अब बात आती है तवील सवालात की। सबसे पहला सवाल है, सिर्फ marsiyah से अपनी तफसीली वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। marsiyah किसे कहते हैं, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। दूसरा सवाल है, गालिब की हालात पर रोशनी डालिए। mirja galib के हालात और ज़िंदगी के बारे में आप लोगों को बताना है, तो आप लोग खुद से लंबा चौड़ा दस पंद्रह सेंटेंस में लिख देंगे। तीसरा सवाल है, गालिब की शायरी पर दस जुमले लिखिए। गालिब कैसे शेर व शायरी किया करते थे, तो वो आप लोगों को बताना है, ठीक है, आप लोग खुद से लिखेंगे। चार नंबर और लास्ट सवाल, वाहिद से जमा बनाइए। वाहिद से यानी कि सिंगुलर से प्लूरल बनाना है आप लोगों को। दिन, फलक, बारिश, शहीद, रात, इसका क्या बनाना है। बहुत सिंपल सिंपल है, ये आप लोग खुद से भी बना सकते हैं। और इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर नंबर 23 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 24 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, ले लीजिए फटाफट।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।